बीजेपी के दिग्गजों के दौरे चल रहे हैं। अमित शाह, जेपी नड्डा के बाद अब खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी छत्तीसगढ़ आ रहे हैं। सात जुलाई को दौरा होगा, लेकिन इससे पहले सियासत में उबाल आ गया है। कांग्रेस दौरों को लेकर बीजेपी पर निशाना साध रही है तो बीजेपी भी पलटवार करने में देर नहीं कर रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 7 जुलाई को छत्तीसगढ़ में बीजेपी के चुनावी अभियान का शंखनाद करेंगे। दौरे को लेकर तैयारियाँ दोनों तरफ से हैं। बीजेपी जहाँ उत्साहित है तो कांग्रेस दौरे को लेकर आक्रामक मुद्रा में नजर आ रही है। प्रधानमंत्री मोदी के दौरे से पहले छत्तीसगढ़ में नेताओं के बीच जुबानी जंग तेज होती जा रही है। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी की सक्रियता पर मंत्री कवासी लखमा ने तंज कसा है। लखमा ने कहा कि पीएम मोदी बीजेपी को हराने आ रहे हैं, सीएम भूपेश के सामने कोई नहीं टिक पाएगा, ये चुनाव वाले प्रधानमंत्री हैं। तो वहीं उन्होंने ये भी कहा कि भगवान भी बीजेपी के साथ नहीं है। बीजेपी के मंत्री आते हैं तो सिर्फ धर्मांतरण की बात करते हैं।
आज चुनाव के माहौल में आकर ये प्रधानमंत्री, ये चुनाव वाला प्रधानमंत्री है, देश का विकास का प्रधानमंत्री नहीं है। इसको छीद हो रहा है और सारे मंत्री आ रहे हैं। सारे मंत्री आके इनका प्रमुख एजेंडा है, टीवी में चलता है कि नौ साल भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी जो काम किया है उसको बताएँगे। राजनाथ सिंह आया, इतना बड़ा सियान आदमी, खाली सिर्फ धर्मांतरण, यही है। नरेंद्र मोदी नौ साल धर्मांतरण नहीं किया है क्या? नड्डा जी अपना प्रदेश को नहीं बचा पाया। कर्नाटक में चुनाव जीते हम लोग और हिमाचल प्रदेश में चुनाव जीते, इसलिए आने वाला समय में दक्षिण भी हमारा, उत्तर भी हमारा। वहां बजरंग बली को बोले जय बजरंग बली बोलो, फूल साहब को वोट डालो। भारतीय जनता पार्टी को बजरंग बली लात मारी है। अभी भगवान भी उनके साथ नहीं है, बजरंग बली भी नहीं है, फिर आदमी कहां से रहेंगे?
कवासी लखमा के बयान पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने पलटवार किया है। अरुण साव ने कहा कि कांग्रेस पार्टी घबराई हुई है और डरी हुई है, अनाप शनाप बोलने पर मजबूर है।
देखिए, आज कांग्रेस पार्टी घबराई हुई है, डरी हुई है और इस प्रक-, इस कारण से आज वो अनाप शनाप बोलने पर मजबूर हो रहे हैं।
चुनाव नजदीक है, मौका भी है और दस्तूर भी है, लिहाजा ऐसी बयानबाजी होना आम बात है जो धीरे-धीरे और तेज होगी। बस फर्क सिर्फ इतना होगा कि कभी निशाने पर बीजेपी होगी तो कभी कांग्रेस। कुलेश्वर पांडे, बंसल न्यूज, रायपुर।